तो छात्रों स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। यहाँ पे मैं आपका लेके आ चुका हूँ आपका हाई स्कूल परीक्षा, आपका कक्षा 10वीं का आपका रियल पेपर के आपके वो क्वेश्चन जो आज के एग्जाम में आपके 101% आपको पूछने वाले हैं। ठीक है, आपको यहाँ पे कक्षा 10वीं हिंदी का बताया जा रहा है, आपके टोटल उसमें 23 क्वेश्चन होंगे और साथ में आपको पेज कुल 8 दिया जाएगा, समय आपको 3 घंटे और अधिकतम अंक आपके 80 अंकों के होने वाले हैं। तो चलिए फटाफट वो क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन फटाफट याद कर लीजिए, 1 से 2 घंटे आपके पास टाइम है और रट के चले जाइएगा। तो देख लो फटाफट क्वेश्चन देख लो। पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे आने वाला है आज एग्जाम में, उद्धव की व्यवहार की तुलना किससे की गई थी? रट्टा मार लो फटाफट, यही क्वेश्चन पेपर आपको पेपर में देखने को मिलेंगे, बाद में पछताओगे, इसलिए जल्दी से आपको मैं सुबह वीडियो बना रहा हूँ। सेकंड क्वेश्चन, गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने पर क्या व्यंग्य निहित है? आपको ये क्वेश्चन तैयार करके जाना है। तीसरा क्वेश्चन, मर्यादा न लही के माध्यम से कौन सा मर्यादा ना रहने की बात की जा रही है? और इसके बाद चौथा क्वेश्चन, गोपियों के अनुसार राजा का धर्म क्या होना चाहिए? पांचवा क्वेश्चन, परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष के टूट जाने के बाद कौन से तर्क दिए? छठा क्वेश्चन, लक्ष्मण ने वीर योद्धा की क्या विशेषताएं बतलाई है? सातवां क्वेश्चन देखिए, स्मृति को पाथेय बनाने में कवि प्रसाद जी को क्या आशय है? आठवां क्वेश्चन, कविता का शीर्षक उत्साह क्यों रखा गया है? और इसके बाद आपका यहाँ पे नवा क्वेश्चन देखिए, कवि की आंख में फागुन की सुंदरता से क्यों नहीं हट रही थी? और दसवां क्वेश्चन, गिरजा कुमार माथुर ने कठिन यथार्थ की पूजन के लिए क्यों बात कही? दस ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, मृग तृष्णा इसे कहते हैं, छाया मत छूना कविता में इसके प्रयोग किस अर्थ में हुआ है? बारहवां क्वेश्चन, माँ को अपने बेटी की अंतिम पूजा क्यों प्रतीत हो रही थी? ठीक है, इसके बाद देखिए यहाँ पे तेरहवां क्वेश्चन आपको यहाँ पे ये याद करके जाना है, ये आपके वही क्वेश्चन है जो आपको पेपर में देखने को मिलेंगे। माँ ने बेटी को क्या सीख दी? और चौदहवां क्वेश्चन, सेनानी न होते हुए चश्मे वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे? और इसके बाद बाल गोविंद भगत की पुत्रवधु उन्हें अकेले क्यों नहीं छोड़ना चाहती थी? इसके बाद सोलहवां क्वेश्चन, बाल गोविंद भगत ने अपने बेटे की मृत्यु पर अपनी भावना किस प्रकार व्यक्त की? और इसके बाद आपका यहाँ पे आता है सत्रहवां क्वेश्चन देखिए, फादर की उपस्थिति में देवदार की छाया कैसी होती है? तो ये आपके वायरल क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। लेखक ने फादर बुल्के को मान की मानवीय करुणा की दिव्य चमक क्यों कहा? और इसके बाद आपको यहाँ पे देखिए उन्नीसवां क्वेश्चन देखिए, मन्नू भंडारी के पिता ने रसोई को भटिया भटियार खाना क्यों कहकर संबोधित किया है? और आग की खोज बहुत बड़ी खोज क्यों मानी जाती है? इक्कीसवां क्वेश्चन, वास्तविक अर्थों में संस्कृत भक्ति किसे कहा जाता है? आपका ये क्वेश्चन तो माॅडल पेपर में आपको देखने को मिल गया था। और इसके बाद बाईसवां क्वेश्चन, स्त्रियों को पढ़ाने में अनर्थ होता है, कुतर्कवादियों की इस दलील का खंडन द्विवेदी जी ने कैसे किया? तेईसवां क्वेश्चन, भोलेनाथ अपने साथियों को देखकर सिसक।
तो बच्चों पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, सॉल्व नहीं हो रहे हैं तो घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है डाउटनट ऐप। जिस भी सवाल में आपका डाउट है उसका फोटो खींचो, क्रॉप करो और पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री। अब आप पूछिए अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी, चाहे आपका क्लास छठी से बारहवीं, आई I T J double या फिर नीट का हो या फिर C B S E, UP Bihar Rajasthan या फिर अन्य स्टेट बोर्ड का हो, कोई भी सब्जेक्ट का हो, physics, chemistry, math, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे सिर्फ डाउटनट ऐप पर। तो साथ ही डाउटनट पर चल रही है क्लास नौवीं से बारहवीं आई I T J double NEET के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेज, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए हैं रैंक वन। तो आज ही डाउटनट इंस्टॉल करें और अपने सभी डाउट्स भगाओ और टॉप रैंक ले आओ। सकना क्यों भूल जाते थे? और चौबीसवां क्वेश्चन, बच्चे माता पिता के प्रति अपने प्रेम को कैसे अभिव्यक्त करते हैं? रट डालो पूरा पूरा एक दो क्वेश्चन में आपके सारे क्वेश्चन के आंसर ये प्रश्न बैंक में मिल जाएंगे। जल्दी से आपको देखना है और पढ़ना स्टार्ट कर देना है। जॉर्ज पंचम की नाक को पुनः लगाने के लिए मूर्तिकार ने क्या क्या यत्न किए। इसके बाद यहाँ पे जॉर्ज पंचम की लाट नाक में लगने वाली खबर के दिन अखबार क्यों चुप थे। इसके बाद सत्ताईसवां क्वेश्चन, मैं क्यों लिखता हूँ पाठ के आधार पर बताइए कि लेखक को कौन सी बातें लिखने के लिए प्रेरित करती हैं। और इसके बाद ये आपके यहाँ पे देखिए आपके कुछ और क्वेश्चन यहाँ पे भक्ति काल के आपको दो विशेषताएं आपको लेकर याद रट कर जाना है और कवियों के नाम और प्रत्येक की आपको एक रचना, साथ में छायावाद की दो विशेषताएं और कवियों के नाम, ठीक है। इसके बाद सूरदास के आपको काव्यगत विशेषताएं और चौदह चौथा क्वेश्चन तुलसीदास की आपको यहाँ पे काव्यगत विशेषताएं आपको याद करके जाना है। इसके बाद प्रबंध काव्य की परिभाषा और उदाहरण, मुक्तक काव्य का आपका परिभाषा और उदाहरण। ये देखिए सारे क्वेश्चन आपके ऑलरेडी क्वेश्चन बैंक में आ चुके हैं। और सातवां क्वेश्चन, महाकाव्य की परिभाषा आपको लिखना है, खंड काव्य से आप क्या समझते हैं, श्रृंगार और वीर रस की आपको परिभाषा, छंद क्या है, और यहाँ पे दोहा की आपको छंद की परिभाषा आपको यहाँ पे ये क्वेश्चन तैयार करके जाने हैं। और इसके बाद आपका यहाँ पे देखिए चौपाई छंद, हिंदी साहित्य की गद्य और नाटक और एकांकी में अंतर, कहानी और उपन्यास में अंतर, आत्मकथा और जीवनी में अंतर, निपात शब्द क्या है इसकी परिभाषा, समुच्चय बोधक को परिभाषित करना है। ये सारे क्वेश्चन फटाफट देख लो। मुहावरे की परिभाषा आया, लोकोक्ति और साथ में रा, लेखक रामवृक्ष बेनीपुरी के लेखन की विशेषताएं, मन्नू भंडारी के साहित्य की प्रमुख विशेषताएं, ये सारे क्वेश्चन आपके हैं। और इसके बाद आपका तीन अंकी क्वेश्चन आपको ये रट के जाना है, महाकाव्य और खंड काव्य में अंतर, मात्रिक छंद और वर्णिक छंद में अंतर, और विज्ञापन लेखन और सूचना में लेखन में कोई तीन अंतर, लोकोक्ति और मुहावरे में कोई तीन अंतर, और इसके साथ स्थायी भाव और संचारी भाव में आपको अंतर रट कर जाना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके रहे। अगले वीडियो में मैं जल्दी से आपको इन सभी क्वेश्चन के आंसर लेके आ रहा हूं, तो जल्दी से वीडियो लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अभी इसके बाद आपको वीडियो आएगा, नोटिफिकेशन आपको मिल जाने वाली। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर और गर्दा उड़ाते हैं।